दोस्तों गुमे किसी के प्यार में साई की भूमिका निभाते नजरा रही आईशा सिंग आज हर किसी के दल में बसती है शोमेनों ने साई की भूमिका को काफी खुबसूरती से निभाया है जिसमें इनके खुबसूरत नाननक्ष और प्यारी प्यारी अदाव ने इनकी खुबसूरती में और चार चान लगाया है जिसके चोलते हैं इनकी फैन फालोइंग आज जो कई बड़ी अभिनेत्रियों को भी पीछे छोड़ देती है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं जहां आईशा सिंग ने शो के जरिये दर्शकों को अपना दवाना बनाया है तो वहीं इनकी क्यूटनेस पर टीवी इंडस्ट्री की चार अभिनेता भी फिदा है इसलिए आज के हमारी इस वीडियो में हम आपको अभी अभिनेताओं से रूबरू कराने वाले हैं जो कि आईशा सिंग की क्यूटनेस पर दल हार बैट है तो चलिए देर ना करते होए वीडियो की करते हैं शुरुआत और जानते है नबर एक शगुन पांडे इसलिएश में सबसे पहला नाम शुमार होता है अभिनेता शगुन पांडे का जोहाँ ये कहते है कि जस तरह आईशा सिंग क्यूट क्यूट सी हरकते करती है और बड़े ही फणी और मासूमित भरे अंदाज में अपने डायलोग बोलती है वो इनका दल जीत जाती है और इसी वज़ों से ये उनकी क्यूटनस पर अपना दल हार बैठ है और सिर्फ इनकी क्यूट सी हरकतों के लिए ही इस शो को हर रोज देखते है नमबर दो हरशच चोपडा ये रश्टा कहलाता है मैं अभिमन्यों के किरदार को निभाने वाले अभी नेता हरशच चोपडा भी आईशा सिंग की क्यूटनस पर अपना दल हार बैठ है जो आःशा चोपडा कहते है कि आईशा सिंग हर एक अंदाज में बेहद खूबसूरत लगती है वो जिस तरह प्यारी प्यारी ड्रसस पहन कर काफी क्यूट क्यूट हैड्स चायल में अपने प्यारे से चोहरे के साथ परदे पर नजर आती है वो इने क्यूटनस के मामले में कई अभी नीत्रियों से आगे निकाल देता है और इसी वज़े से जब ए उनकी प्यारी सी आवाज में उन्हें लड़ते जगरते भी देखते है तो इनका दिल उन पर फिदा हो जाता है बिनेत्री आईशा सिंग की क्यूटनस पर जो भी नेता फिदा हुए है उसमें एक नाम नील भट का भी शुमार है जो कि भले ही आश्वारिया शर्मा से शादी कर अपना घर बसा चुके है पर शो में काम करने के दौरान ये आईशा सिंग की क्यूटनस पर भी दिल हार बै इसलिश में आखरी नाम शुमार होता है अभी नेता सेंबार नाकपाल का जो कि खुद को आईशा सिंग की क्यूटनस का दिवाना बिताते हैं और कहते हैं कि उन्होंने कई बार इस शो को सिर्फ और सिर्फ आईशा सिंग की वज़े से ही दिखा है शो में जिस तरह वो सिंग की क्यूटनस पर दिलहार बैठे हैं अगर हां तो हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कर्मेंट कर जरूर बताएं साथ ही ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले